एक्समुसलिम अदा आपका स्वागत है इस तक्वाल है बहन आपके अपने चन्रों समय पर कैसे हैं आप अब तक हूं आप कैसे हो मैं बिल्कुल ठाक हूं आपने जो डीपी लगाई है अपनी यह प्यारी सतोर्ते की यह आपको बल्कुल सूट करती है आपको पता क्योंकि आपकी जो आवाज है ना वह भी एक्दम इसकी तरह ही प्यारी है और मुठी है सबसे पहले तो मैं आपका वेल्कम करता हूं अपने चैनल के ऊपर और सारे जितने भी हमारे वीवर से उन से मैं गुदारिश करूँगा कि वह स्वीडियो को लाइक करें शेयर करें और लोगों आगे पहुंचाने जिससे लोगों को यह पता चले कि सिर्फ जो है बच्चे ही नहीं बड़े ही नहीं जवान बुड़े ही नहीं बलकि हर उमर हर तब के हर एक इलाके और हर एक खिते से लोग जो है वो इस कल्ट को समझ करके इस इस इसलाम को समझ करके छोड़ रहे हैं इससे वहान निकल रहे हैं यह आवाज आप लोगों को एक घर तक पहुचाने की ज शेर करें अपने दोस्तों के साथ और आगे इसको पहुंचाएं तो मैं ज़्यादा वक्त ना गवाते हुए सीधा अदा आपकी स्टोरी पर आना चाहूंगा आपने मुझे सबसे पहले तो यह कहा था कि आप जो है अपने एक्सपिरियर्श शेयर करने होते हैं तो मैं आपकी लाइफ की तरफ चलते हुए आपसे कहता हूं कि आप थोड़ा सा बताएं और अपनी फैमिली के बारे में अपने बारे में किस तरिकी की फैमिली में आपकी परवरिश हुई तो आपको इस आपने इसलाम की क्या ज दोनों चीज़ा आप आवाइदा है जी ठीक है मेरी फैमली में कोई नहीं है फिर आल तो बस मैं और मेरी मम्मी रहते है मेरे अबू मौलवी है लेकिन मम्मी मैं मतलब रेड़ साल की थी तो मम्मी का डिवास हो गया है तो मेरे जो पापा थे वो यहां आये थे नानी की घर में मौलवी बनकर यहां मजजीद थी तो उसमें इमाम बनके आये थे तो मम्मी मदर्से में पढ़ाने जाती थी पहले तो उनको पसंद आई मम्मी ना तो उनसे निकाह की बात की मम्मी ज़्यादा अमीर घर से नहीं थी बहुत छोटे मेरे नानों थे ना वो ज़्यादा अमीर नहीं थी किराय के घर में रहते थे तो उन्होंने अच्छी लाइफ समझ करके उनसे निकाह के लिए तैयार भी होक कर भी दिया जब निकाह हो गया तो फिर मम्मी को लेकर मौलवी साथ कुछ समय के लिए यहां रहे लेकिन फिर चले गए जब वो अपने यहां पहुंचे तो मम्मी को भाँ जाकर पता चला कि वो पहले से ही मतलब साधी सुदा है उनकी एक वाइफ भी है और ना एक बेबी है और विलाल में जो वाइफ है वो प्रेग्नंट है। कि मम्मी को बांग में वहां जाकर सुन चला था उन्हonter Heard मतले मतलब नहीं बताया था। इत्टोस्यूल," तो और हुआ है। नहीं बिल्कुल नहीं बताया था इस बारे में कुछ भी बात ही नहीं हुई थी बच्चे है एक वाइफ है प्रेगनेंट है तो पहले तो मतलब अब्बू ने इस बात को इग्णोर कर दिया उन्हें जवाब नहीं दिया लेकिन मम्मी कैने बार बार उनसे एक ही कॉशन पूशन लगी नाराज हो गई तो उन्होंने वो हंटर आप जानते हो वो हंटर होता है न मारने वाँ तो उसे मेरी अम्मी को बहुत मारा मेरी बड़ी अमी आई और उन्होंने इस बारे में फिर उन्हों से कुछ सवाल भी ने किया और इसे ही time भी नोगका बीचने लगा अबो रो जाते थे अमी को बहुत मारते थे और बड्य अमी प्रेगनंट थी ना उनको भी मारते थे मतलब उनको ऐसा नहीं था कि प्रेगनंट है छोड़ दू ऐसा कुछ नहीं था बड़ी अमी के लिए हम आपकर वादमी जामे के मतलग एक prevडेती हुई तो थीरे मेरे को खोषी नहीं थी उसके पिडा होने पर और अगे जाकर के जब देरेड थीरे वक्तुने लगा भाची भी थोड़ी बड़ी हो थी मतलब हो घुटने के ब़ल चलने लगी थी तरहada की बात है अबू आये थे यहां से मदर्सी से नहीं मस्जिद वो मस्जिद से आये थे इशा का टाइम हो रहा था तो कराम कर रहे थे और बड़ी अम्मी सब काम कर रहे थे कहर का तो गोदी में लेने के लिए वो बच्ची रो रही थी तो वो गिस्ते गिस्ते मतलब अपने चल धकka मार दिया और दूर उधर जाके ऐसे बोलाarios जब से पैदा भूईे मतलब मेरे सर का टेंसर न äli बनी वे हुli है यह बोलकर रुश को धकका मार दिया तब वह चल भी नहीं पाती थी इसका सर जाकर ना वँशीलबटा होता है न मसाला पीश चैया है कि उसकी मौत हो चुकी है, वहाँ पर डेड़ बॉड़ी पड़ी हुई है, इस बाद से कोई खास फरक नहीं पड़ा था, वह बैसे ही थे उनका पीहेवियर में कोई बत्लाब नहीं आया, बच्ची की मौत के बाद में अम्मी ने गाउवालों से काफी मदद मांगी, और बड करते ही नहीं हो सकती, तो ऐसे इत्वाक से वह बच्ची के साथ ऐसा होना था, अल्ला की मर्जी थी हो गया, कोई पुलिस कम्प्लेन नहीं, कुछ भी नहीं, बड़ी अमी तो पागल सी हो गई, धीरे-धीरे उनका मेंटली जो है, हेल्थ खराब होने लगा और वो पागल भ बड़ी अमी को लेकर चले गए, क्योंकि वो पागल होगी थी, मतलब अबुने ज़्यादा सोचा नहीं, और उनको जाने भी दे दिया, वो चली गई, अब बची सिर्फ मेरी ममी, तो अबु रो जाते थे, अमी को बहुत मार्बिट करते थे, बहुत जादा, मतलब आज भी 20 सा लोग है, और उनकी बॉड़ी में वो निशान है, तब मेरी अमी फस्ट बेबी से प्रेग्नेंटी, बेबी बॉय था, और वो करीबन साथ मेहने की प्रेग्नेंसी में चल रही थी, मैं ममी, जब क्या हुआ, कि एक औरत का उसी गौ में हलाला होना था, जिसके लिए वो हलाला, तो वो नहीं चाहती थी, कि सब हो, तो वो मेरी ममी के पास वो हराता ही, और बोली की, आप बाजी है, हलाला को रुखवा दो, इमाम साब को बोल के, ठीक है, हम लोग तो ऐसी भी रह सकते हैं, तो मेरी अमी जो है, वो अबू जब शाम को आए, तो उनको बोली, कि मत करो, यह सब, वैसे भी हमारा मतलब, हमारा देश का सविधान तो यह सब लागों भी नहीं करता है, तो आप छोड़ दो, यह सब मत करो, उनको रहने दो, जीने खाने दो, तो अब उन्हें अमी को बहुत मारा, और इतना जादा मारा कि मतलब, वो जाकर गिर गई, और गिरन जब हो, जब हो मर किया, घुच्च्च्ट का अम्यम का फी मतलब ब्हों ब्होश अने की कंडिशन में हो गई थी तो, मेरे अब और बोला कि ना तो मेरे अर आसलाम के बीच में मत आया कर जो हो रहा है वो ऐसे ही चलेगा, और ऐसे चलेगा, जो, इंडिया का जो नियम है, व पता था कि कुर्बानी के- कि लिए किस के लिए चोटा सा था बहुत चोटा था तो हम उसको खाना दे-थी वह काफी टाम पहले से आ गया था तो हम चार मेहने पहले उसको खाना प्味 को फ़्वानी को रखी को को फुट करने लगी कि नहीं करने नहीं के मैं उसको बहोत प्यार है तो अब ने पिर अमी को से से माई और भी उज्व मुदू भर है तो इसका सर पी निशान है Um Def की डो सर को सर फोड के फिर जम ममनी हैष娘 के जह मरेन निक पर प्रेगन है न हरसाद मी striking मैरेर वो होस्पिटल से ही चले गए और फिर वापस अपने घर चले गए अम्मी को नानू के पास छोड़ कर पुछ वक्त के लिए अम्मी नानू के साथ में थी ति पर उसके बाद वो चली गई अपने घर वापस जब वहां गई ना तो फिर अबु मम्मी का बिलकुल खयाल नहीं कि नानु की तब खराब होने लगी डॉक्तर ने जवाब दे दिया कि हाँ यह नहीं बचेंगे तो मेरी ममी मेरी नानु की सिंगल चैल नहीं तो वह चाहिए थे कि आखरी समय पे अपने बेटी दामाज से मिले तो उन्होंने ममी को लेटर वगेरा बेज़ आने की कोशिश की तो मेरे अबू ने पढ़ा भी लेकिन ना इस पर ध्यान नहीं दिया फिर एक दिन हुआ कि मेरे नानु खतम हो गए और जब मेरे नानु खतम हो गए तो यह बात भी मेरी नानी ने मेरे ममी को बताई लेकिन ना अबू ने फिर भी जाने नहीं दिया जब ममी को बात में पत प्रहंटर से बहुत जाद हमारा और उनका जो हाथ है ना वह पकड़ के से चूले जलते वह चूले में डाल दिया और उसी के वज़े साथ भी मम्मी के जो फिंगर से वह काम नहीं करते हैं तो वह डाल दिया फिर मम्मी को बहुत तकलीद में थी एक दिन सामकर से नहीं हो रहा था और आराम कर रहे थी मेरे अबू तो मैं बहुत रो रही थी ठीक है और मेरी उस वक्त क्या हुआ था मम्मी से गल्टी हुए थी मेरे को खुला चोड़ दी तब मैं चल सकती थी तो मैं चल चल के जा रही थी तो क्या हुआ मेरी अमी दोड़ते हुआ ही और गोदी में मुझे उठा लिया कि मेरे अबू के पास ना पहुच पाहूं मैं करके फिर अबू ने कहा कि अच्छा हुआ तुने रोप लिया वैसे भी ये मेरे सर का बोज़ ही है अगर मैं इसको घर में तो भी मेरे किसी काम की नहीं है और अगर मैं इसको शादी भी कर दूँगा तो भी कही काम आएगी किसी के कि वायद किसी के सोने के बिस्तर तक से ज़्यादा इसकी उकात भी नहीं होती तुम लोगों की ममी को एबात बहुत ज़्यादा बुरी लगी उन्होंने सोचा कि अब मुझे यहां से निकलना है किसी भी हाल में ममी ने सारी बाते नानी को बताना शुरू की नानी कुछ लोगों को लेकर गई और ममी को वहाँ से लेकर आ गई जब ममी वहाँ पस से आ गई तो यहां के लोगों ने ममी को बहुत ज़्यादा टर्चर करना शुरू गई इतना ज्यादा टर्चर किया कि मम्मी को जैस मदर्सा में मम्मी पढ़ा दी थी जब वो वापस वहां पढ़ाने लगी तो उस मदर्सा से निकलवा दिया गया मम्मी को पिर मम्मी जो है दूसरी-दूसरी जोखन नोकरी ढोलने लग गई। पिर उनको उस नोकरी से भी नोकरने दिया गया, मत्द्ब वहाँ से भी निकलवा धे रहे। ऐसे में खाने वाने के लिए, घर के राशन के लिए हर चीज के लिए जो है बहुत ज्यादा परिशानी होने लगी और ना हमारे पास खाने के लिए उस था ना कुछ भी नहीं था हमारे की लाइट भी काड़ दी गए थी और जो मकान मालिक था मतलब नानी को बिद्वा पे इंसन मिलते थे उसमें 300 रुप तो मकान मालिक था वो उस पैसे को भी ले लित है जिसकर मैं डिसकस आगे भी करूंगा लोगों के साथ लेकिन प्रॉब्लम बहुत सारी है एक नहीं है मैं आप से छोटी सीक बात पूछना चाहता हूँ कि जब आपके अबू आपने बताया कि आपके अबू मोलवी है तो जब वो इस तरह के जल्म कर रहे थे आपकी पहल सद्धियर के खालव उने आपकी अम्मी ने कभी इसकी प्लिस कंप्लेंट करने की कोशिश नहीं थी उनके खिलाफ मेरे मम्मी जो है वो गरीब घर से थी उन्होंने सोचा कि अगर वो जाएंगी तो करेंगी तो करेंगी भी क्या असलब वो वापस तो जाना चाहती थी पर वो कभी जाने की नहीं सोच पाती थी मेरे नाना नानी बहुत गरीब थे और उनके पास इतने अच्छी कंडिशन नहीं थी और हम जिस जगह पर रहते हैं मतलब वो सुनी इलागा है, पूरे सुनी है यहाँ पर एक घर सिया है और कुछ वहाबी है तो क्या होता है कि मम्मी को सपोर्ट करने के लिए ऐसा कोई नहीं कि कोई भाई आएगा तो इसके लिए काफी ममी को बोला जाता था और रही नाना नानी तो काफी बूड़े हो चुके थे और उनका खुद का मतलब घर भी नहीं था ऐसे में सपोर्ट के बिना क्या हो पाता और रही घर की बात तो वो भी किराय का ही है सबकुछ तो कुछ भी नहीं था जो सपोर्ट कर सके हो नहीं तो मतलब सिर्फ इस वज़े से कि एक तो वो मॉलवी थे लोग उनके बहुत ट्रस्स करते थे दूसरा आपकी फैमिली ट्रस्ट की भी मतलब बजह थी आपके मम्मी अकेली थी और आपके नाना भी बुड़े थे पर आपके मम्मी की तरफ से ऐसी कोई खास स्पोर्ट थी नहीं तो इस वज़े से उनके साथ ये जल्म भी होते रहे वो सहती रही अच्छा यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स के उपर मैं रोशने डालना चाहता हू फिर हम आगे बढ़ेंगे आपके साथ अदा अच्छली आप यह देखें जो लोग यह कहते हैं कि इसलाम में जूट बोलना हराम है या धोका दाना हराम है तो अलतकया की शुरुआती महां से हुई जब इनके वालियाने की जो मौलवी सहाव हैं उन्होंने इनकी वालदा को बिना यह बताए कि वो पहले से शादी शुदा हैं उनके साथ निका किया इसे यह बात भी बिल्कुल वाज़ हो जाती है जो लोग आपके जले भी बनाते हैं कि अगर दूसरे शादी करनी है तो पहली बीवी की इजादत लेने की जरूरत है तो कता ही नहीं है क्योंकि पहल बीवी को मार भी सकते हैं तो यह जो इन्होंने बताई है कि उन्होंने अपनी बीवी को मार आप मोल भी होने के बाद वो अपनी बीवी को बिल्कुल मार सकते हैं कि उनको पता है कि कुरान खुद जो है वो महिलाओ को मारने की इजादत देता है कुरान के अंदर इसलाम है वो महीला ओ की इजट नहीं करता है वो कहता है कि सुरे मौलवी साब ने भी पड़ी है तो मौलवी साब भी वही समझते हैं कि बेटियों को महिलाओं को कोई इज़त के लाइक वह नहीं समझते हैं उन्हें सिर्फ इस्तमाल की चीज़ समझते हैं एक और पॉइंट इसमें गौर्व बिकर करने का ये है कि जो लोग हलाला की सच्चाई को भी ढखने चिपाने का काम करते हैं हलाला भी इसलाम की एक बहुत बड़ी खूशूर्ती है कि एक आदमी गुसे में अगर अपनी बीवी को तलाग दे दे और बाद में उसको यह एसास हो जाए कि तुमने गल्स कर दिया तो वो किसी भी कंडिशन में अपनी बीवी को वापस नहीं पा सकता जब तक वो अपनी बीवी का किसी और के साथ निका करा के शादी करा के और उसके साथ उसको सुला कर्के उसकी इदत ना कराले इसके बाद ही वो पहला husband अपनी वीविन शादी कर सकता है यानि कि एक आदमी की एक मर्द ही गलती की सजा हमेशा एक महिला को एक औरत को भुगत नहीं पड़ती है पैसे कि औरत लफज ही कहना इतना गंदा है औरत का मिनिंग ही है private part कि इतना गंदा लवज इस्तमाल करते हैं ये महिलाओ के लिए इसको सीधा उसके private part से पुकारते हैं गाली देते हैं एक महिला की ये इजज़त है ये वकत ये अकात है इसलाम के अंदर और बाकी जितनी भी सारी चीज़ें ये बता रही हैं वो तो वाकईव हैं ग़र विकर करने की हैं कि अगर एक दीन का शैदाई दीन का दाई एक मौलवी जो की इसलाम दिन एसलाम को एक आम मुसल्मान से बहुत जादा जानता है अगर उसकी जिन्दगी ये है तो आप सोचिये कि फिर इसलाम क्या होगा अगुश्लाम के मानने वालों को अगे क्या तालीम देगा ऐसे भी लोग मौजूद हैं और ऐसे लोगों को हमारे मुसल्मान भाई अपने सरों का ताज समझते हैं उनको ये कहते हैं कि ये हमारे उलमा हैं हमारे नबी के वारिस हैं ये लोग उनके सक्सेसर हैं तो लिहादा हमें इन लोगों को इन लोगों की इज़त करनी चाहिए इन लोगों को अपने सर का ताज बना करके रखाना एक इतने घटिया शक्षित के मालिक इनसान को वो लोग अपने सरों का ताज बना करके रखते हैं उसको इज़त देते हैं ये हमारे लिए बड़े शर्म की बात है और हमारे मुसलमानों से जब इसके बारे में सवाल किया जाता है अभी अगर हम इस स्ट्रीम के बार लिंग ओपन करके अपने मौमिन भाईयों से सवाल करेंगे उस सिर्फ एक ही बात कहेंगे कि यह तो मौलमी साब की अपनी गलती है इसमें इस इसलाम जायस करता है वो जो काम कर रहे हैं वो सब की इसलाम देता है मुझे एक पॉइंट पर अगर कोई चैलन्ज करेंगे इसकी इसलाम नहीं देता जो रोने किया तो जिब इस सारी चीज़ें तुम्हारी की इजाजत और करने का हुकम तुम्हारा इसलाम देता है तो बिटा आपकी बात सुनकर, आपकी स्टोरी सुनकर मुझे नहीं अंदादा था, क्ताई भी, कि इतनी दर्द भरी आपकी ये दास्तान है, और इतनी तफलिपों से आप और आपकी वालिदा गुजरी है, मैं आपकी वालिदा के जुजबे को सलाम करता हूँ, आपकी हिम्मत को सलाम करता हूँ मेरी प्यारी बहन लोग कहते हैं कि हम लोगों में बहुत हिम्मत है, बहुत होसला है कि हम पे इस दिखा कर कहते हैं, मैं कहता हूँ कि असल हिम्मती और असल होसले वाली तो आप जैसी मेरी बहने हैं और आपकी मा जैसी हमारी माई है जो इतना जज़वा रखती है और सल्यूट है आपके सलाम को बहन कि आप इस सच्चाई को जो है इतनी बेवाकी से सामने रख रही है ताकि फिर किसी के साथ ये सब न हो बहुत-बहुत सल्यूट आपको अधा फिर उसके बाद क्या हुआ आपकी वालदा को उन्होंने जिस तरीके से उनका मामला किया फिर अलग हो गए आपकी वालदा उन से तो उसके बाद फिर क्या हुआ तो आप तो मेरे खाल से उस वक्त बहुत छोटी थी तो आपको फिर ऐसा क्या लगा कि आपने इसलाम को छोड़ दिया या इसलाम से आपने दूरिया बनाई ये बताएं और ये भी बताएं कि क्या आपकी वालदा भी इसलाम से छोड़ चुकी है या उनकी क्या गंडिशन है पहले में ये बता देती हूँ कि मेरे अबू जो है उनको सब इतना इसलिए मानते थे कि कोई जहां हम लोग मतलब मेरे नाने के घर हो या पिर ना दादी की जगा दोनों पर एक बात कॉमा ने कि मेरे अबू इमाम की ली तो करते थे लेकिन इसके साथ साथ में वो बूत प्रेट जो भगाते ना जिन निविन उन सब का भी काम वो करते थे और इसमें पर चीज़ हाँ जाड पुक्का लेकिन मैं इसके लिए बता हम लड़का आता था तो कॉमन सर्ममे चाहिए पुका जाडी हो जाती थे लेकिन जब कोई महिला आ थी पुका जाडी कराने के लिए उसका रूम में अकेले लेके जाके उसको फुकल चाड़ी किया करती थी बाद में कई सारी मम्मी के पास शिकायते भी आ थी पिर जब मम्मी वापस या नानी के घर आ गई तो उन्होंने तलाग के लिए बोला तो अब्बू तलाग नहीं देना चाहते थे और अब्बू के सपोर्ट में न यहां के मम्मी लोग भी थे सब सपोर्ट करते थे अबू को वो चाहते थे कि मम्मी ना हलाला करवाले और चली जाये वापस मतलब वो किसी भी हाल में नहीं चाहते थे कि मम्मी जो है यहां पर रहे तो उनको जौब भी नहीं करने दे रहे थे फिर क्या हुआ कि मम्मी ने ब आफनलब तक मिट्टी के होते हैं और खपड़े लगे उपर से चपपजे होता है वो तो उसको पत्थर मार मार के पूरा तोड़ दिया गया था हम पुलिस के पास जाते तो कोई सपोर्ट नहीं था कोई कोई रास्ता ही नहीं बसता था ऐसे में क्या होता था कि बारिश को जि करने के लिए जाएगी तो ममी इस जगह को चोड़कर दूसरे दूसरे शहर काम धोड़ने चली जाते थी और फिर वहाँ काम करके थोड़े-थोड़े पैसे जमा करने लगी थी धीरे-धीरे मैं भी बड़े होने लगी थी लेकिन क्या हुआ नहीं हमारे घर में लाइट भी न लेकी है कि एक आदमी जो है अगर उसको अपनी बीवी पसंद नहीं है या उसको उससे चुटकारा चाहिए या उसको उससे अच्छी मिल लई है या वो उसको रखना नहीं चाहता मजीद कुछ भी वज़े हो या उसको यहीं पसंद नहीं आया कि उसकी बीवी ने जो सबज करने के बाद भी इसलामी होने के तालुक से कभी भी डाइबोर्स नहीं दे सकती अपने पती को अच्छा है बुरा है घटिया है या बत्तर है उसको उसी के साथ रहना पड़ेगा जेलना पड़ेगा और ये जो हमारे मुस्लिम्स लोग आगर के कहतें कि वह औरत के पास खुल जब हजबन देना चाहेगा वो मांग सकती है कि मुझे डाइबोर्स चाहिए इसको खुला कहते हैं अब देना ना देना तो वो हजबन के हाथ में अगर हजबन देता है खाविन देता है उसका तलाग तो ही उसको खुला मिलेगा और नहीं देता है तो उसको नहीं मिलेगा तो यहां भी बूमन जो है वो पमजोर है, बेबस है, परिशान है और माजोर है.